कानपूर से इस वक्त की ये बड़ी खबर हिंसा पीडित परिवार से मिले अखिलेश यादव सपा ने पीडित परिवार उनको 5-5 लाग के चेक बाते अखिलेश ने बीजेपी पर निशाना भी साधा कहा बीजेपी सर्फ देश को बांटना चाहती है योगी सरकार के इशारे पर हिंसा हुई थी ये कहना था अखिलेश यादव का बीडितों पर ही पुलीस मुकदमा दर्च कर रही है बीसी सभी विश्विद्यालियों को एक रंग में रंग ना चाहते हैं अटल खाट पर पीम के गिरने पर भी अखिलेश यादव ने चुट की लिए है कहा सरकार को पता नहीं गंगा पर कारे क्या करना है CAA लाकर बीजेपी ने हिंदु मुस्लिमें भेदभाव पैदा किया CAA के सर्टिफिकेट में सभी जगों पर लूट पाट हो रही है तो कानपूर में रईस खान जो की हिंसा में मारे गए थे उनके परिवार से आज मिलने पहुंचे हैं अपसे कुछ देर पहले अखिलेश श्यादव और यहां पर पांच पांच लाके चेक भी परिवारों को बाटे हैं और उसके बाद सीधे तोर पर निशाने पर रखा है बीजेपी सरकार को बहुत सी बातों का जिक्र किया खास तोर पर CAA को लेकर कहा हिंदु मुस्लिमे भेदभाव की स्थितियां पैदा करना चाहती है भारती ये जनता पार्टी तो बीजेपी सिर्फ देश को बाटना चाहती है ये कहा है अखिलेश श्यादव ने और ये भी कहा कि योगी सरकार के इशारों पर ही ये हिंसा हुई इस हिंसा को अंजाम दिया गया हिंसा पीडित परिवार से मिले अखिलेश श्यादव सपने पीडित परिवारों को पांच पांच लाग के चेक भी बाटे लगातार आपको बता दे जितने भी हिंसा में पीडित परिवार है जिनके घर से कोई ना कोई शक्स मरा है उनसे मिलने की कोशिश में समाजवादी पार्टी अध्याक्ष अखिलेश यादव धांडस बंदाते हुए परिवार कानपूर से इस वक्त हमारे समवादाता निरच अवस्ती फोन लाइन पर मौजूद है निरच अखिलेश यादव य योगी सरकार को यहां तक कह डाला कि हिंसा भी योगी सरकार के इशारे पर ही हुई प्रसासन है जो वो बिल्कल तयार था इन सब चीजों को करने के बूली चलाने के लिए जिसमें हिंसा में लोगनारे को तुम पकेहना कहिना कई और जीलों में भी इस तरीके की शचना इसामने आए लेकिस अन जीलों में जो अधिकारी से वहां के प्रसासन था उसों से बहर जो दिल्ली के चुनाव है उसे पेज़ी दिवाल की आप पार्टी का सवत्तन भी करेंगे